हम लोग घर पे कितना भी मेहनत करके चाउमीन बना लें, लेकिन वो ठेले वाली टेस्ट नहीं आती। लेकिन आज मैं आपको जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ, उसमें एकदम परफेक्ट ठेले वाला टेस्ट ही आने वाला है आप लोगों को और हंड्रेड परसेंट ठेले वाला ही टेस्ट आएगा और सेम उसी तरह से बना के दिखाऊँगी।
लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, वीडियो को शेयर करना पड़ेगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत ही एकदम प्रॉपर ठेले वाली रेसिपी है। तो सबसे पहले चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, एक पानी उबालना है एक भगोने में, उसमें एक चम्मच तेल, एक चम्मच नमक, स्वाद अनुसार नमक डालकर अपना चाउमीन डाल देना है, पतले वाला चाउमीन लेना और उसको ना कुछ इस टाइप से एकदम प्रॉपर टूटना चाहिए, ना तो ये ज़्यादा चिपचिपा होना चाहिए और ना ही ये ज़्यादा ऐसे टाइट होना चाहिए कि कच्चा ही रह जाए। तो जब इस तरह से टूटेगा ना तो ही समझना कि ये देखिए, ये ये देखिए ऐसे प्रेस करने से एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया, अलग हो गया है पूरा। तो इस तरह से आपको टूटना चाहिए आपकी चाउमीन। उसके बाद आप लोग निकाल लीजिए, इसमें थोड़ा सा और छान लीजिए छन्नी से, एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। एक बार ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए, उसके बाद इसमें सरसों कोई भी तेल डालकर मिक्स कर कर साइड में रख दीजिए। उसके बाद क्या करना है हमको, बहुत अच्छे से मिक्स करिएगा तेल मिलाकर पूरा प्रॉपर, जिससे कि ये आपस में चिपके नहीं। फ्रेंड्स अगर चिपक जाएगा ना तो वो ठेले वाला टेस्ट नहीं आएगा, जो लोगों को एकदम अलग अलग खिली खिली चाउमीन होती है ना, यही सब ट्रिक्स हैं जो कि ध्यान रखना है हमको। तो ये सबसे पहले तो ये ट्रिक ध्यान रखना है कि चिपचिपी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। तो अभी हमने क्या किया, फुल फ्लेम पे एकदम कढ़ाई को चढ़ाया और जब एकदम धुआंधार गर्म हो गई है, इसमें तेल डालेंगे, ऐसे साइड से गिराते हुए तेल डालेंगे जिससे कि तेल अच्छे से गर्म हो जाए। अभी मैंने सारे सब्जियों को फाइनली चॉप कर लिया, इसमें मिर्ची डाल देंगे, लहसुन डाल देंगे, प्याज डाल देंगे, जो भी वेजिटेबल्स आपने चॉप की है फाइनली वो सब डाल देंगे। शिमला मिर्च मैंने डाली है, पत्ता गोभी डाली है, मैंने बस इतनी ही वेजिटेबल्स डाली है। आपके पास और भी वेजिटेबल्स हो, आप जो भी पसंद हो आपको वो डाल दीजिएगा। उसके बाद फ्लेम को एकदम फुल ही रखना है फ्रेंड्स, और इसको थोड़ा सा स्टर करना है, थोड़ा सा बस हल्का सा क्रंची हो जाए सब्जी, क्रंचीनेस निकले सब्जियों के, कच्चापन निकल जाए। बहुत ज़्यादा सब्जियों को नहीं पकाना है कि सब्जी की तरह लैप पका के रख दिया पूरा, वैसा नहीं करना है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा थोड़ा सा करना है। अभी इसमें क्या करना है, हम लोग हल्का सा इसको भूनेंगे अच्छे से। और अभी इसमें मैं सोया सॉस डाल रही हूँ। ये सोया सॉस इसी जिस जो मैंने चाउमीन ली थी उसी के साथ में ही आया हुआ था, तो मुझे ना इसका थोड़ा सा अंदाज़ा नहीं लग रहा है कि कितना डार्क है कितना नहीं है, तो मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी। बाकी ये विनेगर डाल दिया मैंने, दो तीन टेबल स्पून मैंने विनेगर डाल दिया है और दो टेबल स्पून सोया सॉस डाला है। अभी देखती हूँ कलर जिस हिसाब से आएगा, क्योंकि ठेले वालों का कलर थोड़ा डार्क होता है ना ठेले वाली चाउमीन का, तो मैं उसी हिसाब से डालूंगी। तो अभी इसको बिल्कुल भी तेज, बहुत फटाफट आप लोगों को हाथ चलाना है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है, क्रंची रहेंगी तभी सब्जियाँ अच्छी लगेंगी। तो अभी मैंने इसको कर लिया है अच्छे से सौते, और अभी मैं इसमें डालूंगी मोमोज़ वाली चटनी जो होती है ना, मोमोज़ में जो डलती है वो वाली चटनी दो टेबल स्पून डालूंगी, एक और टेबल स्पून मैं बाद में डालूंगी जो कि शायद वीडियो में नहीं आया है। तो अभी क्या करेंगे, इसको डालेंगे, इससे क्या होगा, एकदम तीखी और चटपटी चाउमीन बनकर तैयार होगी, जो कि ठेले वाले भी ऐसे ही बनाते हैं, वो लोग भी इसमें ये वाली चटनी डालते ही डालते हैं।
क्योंकि थोड़ी स्पाइसी होती है और बहुत ही टेस्टी बनाती है चाउमीन को। बट फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे अजीनोमोटो वगैरह नहीं डालेंगे, सिर्फ अजीनोमोटो ही नहीं डालेंगे और सब चीज़ें सेम उसी तरह से डालेंगे, क्योंकि अजीनोमोटो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। देखिए मैं डार्क सोया सोया सॉस को, ये शायद लाइट सोया सॉस है, तो इसको मैं और भी डाली हूँ दो चम्मच के आसपास में, तो टोटल चार चम्मच अभी तक हो चुका है ये। और इसमें कलर नहीं आ रहा है। आप लोग अपने सोया सॉस के हिसाब से देख लीजिएगा, जिस ब्रांड का आप ले रहे हैं या कैसे भी है। ये खुला वाला है और चाउमीन के साथ ही मिला तो इसका कोई गारंटी भी नहीं है, इस वजह से थोड़ा सा कलर में थोड़ा दिक्कत हो रहा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह से इसका कलर आएगा। मैं अभी लास्ट में और भी डालूंगी। फ्रेंड्स इसको फ्लेम को हमेशा फुल ही रखना और फटाफट इसको चलाना है, बहुत फुर्ती दिखाना, जितना वीडियो में दिख रहा है ना उससे भी ज़्यादा फुर्ती दिखाना है आपको, जिससे कि अच्छे से रोस्ट भी हो जाए सारी चाउमीन, स्मोकी सा फ्लेवर भी आए और आपका वेजिटेबल्स भी सॉगी ना हो, चाउमीन जले भी ना, चाउमीन कच्ची भी ना रहे किसी भी तरह से। तो बहुत ही समझदारी से बहुत अच्छे से करना है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो यहाँ तक तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। आप अपने कोई भी रेसिपी आप सुझाव देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं, प्लीज़ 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 दीजिएगा। और ये मैंने नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। सोया सॉस मुझे कम लग रहा था तो मैंने और डाला, क्योंकि डार्क कलर होता है ना जो ठेले वाले चाउमीन का, वो देखने से ही तो ज़्यादा अच्छा लगता है, खाने का तो एक अलग ही टेस्ट है। सबसे पहले तो देखो आंखों से ही इंसान टेस्ट कर लेता है ना कि कैसा बना है। तो ये देखिए कितना ही अच्छा बनकर तैयार हुआ, एकदम प्रॉपर लग रहा है ना ठेले वाले जैसा, तो ऐसा ही है। और अभी सर्व कर लेते हैं तो एकदम मस्त वाली ठेले वाली चाउमीन हमारी बनकर तैयार है। आप लोग भी बनाइएगा अपने घर पे, बनाकर बताइएगा कि इसका टेस्ट कैसा लगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और अपने कमेंट ज़रूर करिएगा और जुड़े रहिएगा चैनल पर।
अगर कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। वीडियो को प्लीज़ थोड़ा सा रिस्पॉन्स करिएगा, पूरा देखिएगा क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में।
आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ बनाकर वीडियोस लाती रहूँगी। Bye bye, happy cooking, take care all of.